Hello everyone, welcome back to knowledge for future study channel. इस वीडियो में हम खेल घटनाक्रम current affairs के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे क्रिकेट की। सबसे पहले प्रसिद्ध खेल भारत का क्रिकेट, इसकी बात करेंगे। तो क्रिकेट में हाल ही में आपको याद होगा ICC T twenty world cup हुआ है। ICC T twenty world cup हुआ है। सबसे पहली बात तो ये हुआ कहाँ है ये आपको पता होना चाहिए। ICC T twenty world cup इसकी जो मेज़बानी है वो पहले भारत ही कर रहा था, तो, तो भारत में ही ये होने थे, लेकिन कोविड नाइन्टीन के कारण इनका जो आयोजन है वो कहाँ पर किया गया, वो किया गया यूएई और ओमान में। यूएई और ओमान में इनका आयोजन किया गया टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का। ठीक है, भारत इसका आयोजन करता था लेकिन कोविड नाइन्टीन के कारण यूएई और ओमान में किया गया। टोटल कितनी टीमों ने भाग लिया था इसमें? तो टोटल बारह टीम थी जिन्होंने भाग लिया था इसमें। टोटल बारह टीम थी, दो ग्रुप थे छः छः के। कुल मैच कितने खेले गए थे? कुल मैच इसमें खेले गए थे फोर्टी फाइव, पैंतालीस इसमें कुल मैच खेले गए थे। विजेता टीम कौन सी थी, ये हमको इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। विजेता टीम कौन सी थी ICC T twenty world cup की? तो जो फाइनल मुकाबला था, फाइनल मुकाबला हुआ था ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में। ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में फाइनल मुकाबला हुआ था, जिसमें जीता कौन? ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया इसमें पहली बार जीती थी, पहली बार ऑस्ट्रेलिया जीती थी। और ऑस्ट्रेलिया ने और न्यूजीलैंड ने कितने कितने रन बनाए थे? तो ऑस्ट्रेलिया ने बनाए थे 18.5 ओवर में एक सौ तिहत्तर रन। सबसे पहले न्यूजीलैंड ने पारी खेली थी जिसने 20 ओवर में एक सौ बहत्तर रन का टारगेट दिया था। ऑस्ट्रेलिया ने इसको दो विकेट खोकर 18.5 ओवर में ही बना लिया था, एक सौ तिहत्तर रन बना लिए थे। तो ये भी आपको याद रखने हैं। ऑस्ट्रेलिया जीता कितने विकेट से था? ऑस्ट्रेलिया आठ विकेट से जीता था इसमें। तो ये इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जानकारी है जो मैं आपको बता रहा हूँ, ये सारी आपको याद रखनी है, पूछी जा सकती हैं। कब से कब तक हुआ था ये ICC T twenty world cup? ये हुआ था सत्रह अक्टूबर से, सत्रह अक्टूबर से चौदह नवंबर तक। सत्रह अक्टूबर से चौदह नवंबर तक ये टूर्नामेंट हुआ था। यूएई ओमान में हुआ था। भारत इसका आयोजन करता था। ऑस्ट्रेलिया पहली बार ICC T twenty world cup जीता है, ये भी आपको याद रखना है। अब देखो, दो चीज़ें अगर क्रिकेट की बात कर रहे हैं तो दो चीज़ें आपको याद होनी चाहिए कि एक तो प्लेयर ऑफ द मैच किसे चुना गया, प्लेयर ऑफ the match किसे चुना गया और प्लेयर ऑफ द सीरीज किसे चुना गया, ये दोनों आपको जरूर याद होने चाहिए, ठीक है। तो अगर प्लेयर ऑफ द मैच की बात की जाए तो प्लेयर ऑफ द मैच थे Mitchell Marsh. Mitchell Marsh Australia के हैं मिचेल मार्श, जिन्होंने 50 बॉलों में 75 रन 77 रन इन्होंने बनाए थे, तो इनको प्लेयर ऑफ द मैच दिया गया था। और प्लेयर ऑफ द अगर सीरीज की बात की जाए तो प्लेयर ऑफ द सीरीज थी David Warner. David Warner Australia के हैं, इनको ही सीरीज भी दिया गया था, ठीक है। हाल ही में डेविड वार्नर को प्लेयर ऑफ द मंथ भी चुना गया है नवंबर माह के लिए, ये भी आपको याद रखना है, अच्छा क्वेश्चन है। डेविड वार्नर को प्लेयर ऑफ द मंथ भी चुना गया है। इसके अलावा अगर आपको बात की जाए इसमें फर्स्ट जो ऑस्ट्रेलिया है इसको 1.6 मिलियन डॉलर की राशि मिली थी, 1.6 मिलियन डॉलर की राशि इसको दी गई थी फर्स्ट विजेता को। सबसे ज़्यादा रन किसने बनाए थे? सबसे ज़्यादा रन बनाए थे पाकिस्तान के बाबर आजम ने। पाकिस्तान के बाबर आजम ने, बाबर आजम ने सबसे ज़्यादा रन बनाए थे, 303 रन इसमें बनाए थे। और यदि बात की जाए विकेट किसने लिए थे, सबसे ज़्यादा विकेट किसने लिए थे? सबसे ज़्यादा विकेट लिए थे श्रीलंका के वानिंदु हसरंगा ने। वानिंदु हसरंगा, इन्होंने सबसे ज़्यादा 16 विकेट लिए थे, ठीक है। तो ये दोनों आपको याद रखने हैं। पाकिस्तान के बाबर आजम ने बनाए थे 303 रन और विकेट लिए थे वानिंदु हसरंगा ने 16 विकेट यहाँ पर लिए थे। ये श्रीलंका के हैं वानिंदु हसरंगा। सबसे ज़्यादा रन किसने बनाए थे? तो दो विकेट पर 210 रन बनाए थे। किसने बनाए थे? ये भारत ने बनाए थे सबसे ज़्यादा रन। दो विकेट पर 210 रन बनाए थे भारत ने। और किसके विरुद्ध बनाए थे? ये बनाए थे अफगानिस्तान के विरुद्ध। अफगानिस्तान के विरुद्ध ये बनाए थे। तो क्रिकेट के बारे में इतना आपको याद रखना है। इसके अलावा अगर आपसे पूछ लिया जाए कि आईसीसी अंडर 19 वर्ल्ड कप 2022 का आयोजन कहाँ होगा, तो वो वेस्ट इंडीज में होगा, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। अब एक दूसरी जो क्रिकेट की प्रतियोगिता थी वो हुई थी भारत न्यूजीलैंड टी ट्वेंटी श्रृंखला, जो कि हाल ही में उसमें जयपुर में भी मैच हुआ था सत्रह सत्रह नवंबर को, ठीक है। Bharat New Zealand T twenty, Bharat New Zealand T twenty श्रृंखला, तो इसमें भारत जीत गया है, तीन जीरो से भारत ने हराया है न्यूजीलैंड को, यानी कि क्लीन स्वीप किया है। तीन जीरो से, तीन जीरो से भारत इसमें जीत गया है, ठीक है। न्यूजीलैंड को हरा दिया है भारत ने। और कप्तान कौन थे ये आपको जरूर याद रखना है। अभी हाल ही में वनडे का भी कप्तान रोहित शर्मा को बना दिया गया है और टी ट्वेंटी का कप्तान भी रोहित शर्मा को ही बना दिया गया है। तो रोहित शर्मा कप्तान थे, रोहित शर्मा को ही प्लेयर ऑफ द सीरीज भी चुना गया था इसमें, प्लेयर ऑफ द सीरीज.
प्लेयर ऑफ the series भी रोहित शर्मा को चुना गया, तीन जीरो से भारत जीत गया है, ये आपको याद रखना है। सत्रह को, सत्रह नवंबर को जयपुर में पहला मैच हुआ था, ये भी आपको याद रखना है। काफ़ी टाइम बाद जयपुर में हुआ है, इसलिए पूछा जा सकता है। सत्रह नवंबर को जयपुर में ये मैच हुआ था, ये आपको याद है, काफ़ी टाइम बाद हुआ था इसलिए, ठीक है, अपने राजस्थान से ही ये संबंधित है। तो रोहित शर्मा ने इसमें एक सौ उनसठ रन बनाए थे और ये प्लेयर ऑफ द सीरीज रहे, कप्तान थे। तीन जीरो से भारत इसमें जीता था, ठीक है। अब आपको एक इम्पोर्टेंट जो पॉइंट है वो आपको याद रखना है। कभी-कभार ये पूछ लिया जाता है कि आईसीसी, आईसीसी की हॉल ऑफ फेम में भारत के कितने क्रिकेटर शामिल हैं। आईसीसी की हॉल ऑफ फेम में भारत के कितने क्रिकेटर शामिल हैं, ये आपको याद रखना है। तो आईसीसी की जो हॉल ऑफ फेम है उसमें भारत के सात क्रिकेटर शामिल हैं, सात क्रिकेटर शामिल हैं। साथ में पहले आते हैं बिशन सिंह बेदी 2009 में, कपिल देव, सुनील गावस्कर 2009, अनिल कुंबले 2015, राहुल द्रविड़ 2018, सचिन तेंदुलकर 2019। मैं आपको नवीनतम बता रहा हूँ, लिख रहा हूँ यहाँ पर, वैसे मैंने आपको बता दिए हैं सारे नाम सातों। सचिन तेंदुलकर को 2018 में, 19 में, 2018 में राहुल द्रविड़ को और विनोद माकंड को 2021 में हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया था, विनोद माकंड को 2021 में। तो ये आपको याद रखना है। सात प्लेयर हैं टोटल आईसीसी के हॉल ऑफ फेम में, 106 खिलाड़ी हैं इसमें पूरे विश्व में। 2009 में इसकी शुरुआत हुई थी। अभी हाल ही में श्रीलंका के महेला जयवर्धने, दक्षिणी अफ्रीका के सोन पोलाक और इंग्लैंड की पूर्व बल्लेबाज जेनेट ब्रिटेन को आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया है। तो आपको याद रखना है आईसीसी हॉल ऑफ फेम में सचिन तेंदुलकर 2019 में, विनोद माकंड 2021 में, टोटल सात हैं इंडिया। अब इंडिया की अगर बात करें बीसीसीआई की, तो एक ट्रॉफी फेमस है यहाँ पर, वो है सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी। मुश्ताक अली ट्रॉफी, सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी, ये जो ट्रॉफी है ये जीत ली है तमिलनाडु ने। तमिलनाडु और कर्नाटक में फाइनल मैच हुआ था। तमिलनाडु, तमिलनाडु और कर्नाटक, इन दोनों में फाइनल मैच हुआ था और जीता कौन? तमिलनाडु इसमें जीत गया है। तमिलनाडु तीन बार यह खिताब जीत चुका है। तमिलनाडु तीन बार यह खिताब जीत चुका है। तमिलनाडु ने तीन बार यह खिताब जीता है और पहली टीम बन गई है, तीन बार खिताब जीत लिया है तमिलनाडु ने। और इस बार भी कौन जीता है? तमिलनाडु जीता है। टोटल अड़तीस टीमें थीं, टी ट्वेंटी प्रारूप था। तमिलनाडु इसमें चार विकेट से जीता। तो केवल आपको याद रखना है तमिलनाडु जीता है, ठीक है। और हारी कौन सी है? कर्नाटक की टीम, ये आपको याद रखना है। टोटल अड़तीस टीमों ने इसमें भाग लिया था, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। और कहाँ खेला गया था मैच? ये दिल्ली के अरुण जेटली स्टेडियम में। कभी कभार स्टेडियम का नाम भी पूछ लेते हैं, जैसे कि पूछा जा सकता है कि अरुण जेटली स्टेडियम कहाँ पर है, तो दिल्ली में है अरुण जेटली स्टेडियम।
दिल्ली में है अरुण जेटली स्टेडियम। तो ये भी आपको याद रखना है, अरुण जेटली स्टेडियम में ये मैच खेला गया था। तो ये तो बात हो गई क्रिकेट की, ठीक है। अब बात चलती है टेनिस की। तो टेनिस के आपको एक तो पहली बात तो आपको टूर्नामेंट ही याद रखने हैं, हमको टूर्नामेंट ही याद नहीं रहते हैं कि टेनिस के कौन-कौन से टूर्नामेंट हैं एक्चुअल में, ठीक है। तो टेनिस के जो टूर्नामेंट हैं वो हैं, पुरुषों का है ATP tour finals, ATP tour final. जो एटीपी टूर फाइनल 2021 है ये खेला गया था इटली के ट्यूरिन में। ये भी इम्पोर्टेंट है, इटली के ट्यूरिन में खेला गया था पहली बार, इसलिए इम्पोर्टेंट है ये। इसमें जीता कौन है? जर्मनी का अलेक्जेंडर ज्वेरेव जीता है। कहाँ के जीते हैं? जर्मनी के अलेक्जेंडर ज्वेरेव, नाम आपको जरूर याद रखना है। जर्मनी के अलेक्जेंडर ज्वेरेव इसमें जीते हैं, फर्स्ट हासिल किया है। और सेकंड स्थान इन्होंने हराया किसको है? रूस के नंबर टू खिलाड़ी, विश्व नंबर टू खिलाड़ी डेनियल मेदवेदेव को हराया। किसको है? डेनियल, डेनियल मेदवेदेव को। ये जो डेनियल मेदवेदेव हैं ये विश्व के नंबर दो खिलाड़ी हैं, विश्व के नंबर दो खिलाड़ी हैं ये, ठीक है। अलेक्जेंडर ज्वेरेव जीते हैं, फर्स्ट स्थान है जर्मनी का है। अगर युगल खिताब की बात की जाए तो युगल खिताब में आपको दोनों नाम याद रखने हैं, फ्रांस के हैं। युगल खिताब में आपको दोनों नाम याद रखने हैं। एक तो है Pierre, Pierre Hugues Herbert, Pierre Hugues Herbert उन्होंने जीता है। दूसरा आपको याद रखना है निकोलस माहुट, निकोलस माहुट। तो इन दोनों ने मिलकर जीता है युगल खिताब। देखो नाम पूछ लिए जाते हैं यहाँ पर, आपसे पूछा जाएगा एटीपी फाइनल्स टेनिस का, इसमें कौन जीते हैं? जर्मनी के अलेक्जेंडर ज्वेरेव जीते हैं। हराया किसको है? डेनियल मेदवेदेव को हराया है। युगल खिताब पियरे ह्यूज हर्बर्ट और निकोलस माउट ने जीता है। और हराया किसको है इन्होंने? राजीव राम अमेरिका के और यूके के जो सेलिसबरी को हराया है, ठीक है। अब बात आती है महिलाओं की, तो महिलाओं का है W T A, W T A, ठीक है, जैसे ए टी पी है, ठीक है, ऐसे ही W T A tour finals है महिलाओं का, जिसमें कौन जीते हैं? जिसमें जीते हैं स्पेन के गरवाइन मुरुगुजा, स्पेन की खिलाड़ी हैं, स्पेन की खिलाड़ी हैं गरवाइन मुरुगुजा, गरवाइन मुरुगुजा, ये स्पेन की खिलाड़ी हैं जो कि जीती हैं। इन्होंने एस्टोनिया के एनेट कोंटाबेट को हराया है, ठीक है। तो इतना आपको याद रखना है डब्ल्यू टी ए फाइनल्स में, ठीक है। और भी है डब्ल्यू टी ए का युगल खिताब भी है, जिसमें क्रेवा और सिनियाकोवा आपको याद रखना है। अगर महिलाओं का युगल खिताब पूछा जाए, अगर महिलाओं का युगल खिताब पूछा जाए तो दो नाम आपको याद रखने हैं, एक तो क्रेजिकोवा क्रेजिकोवा और दूसरा याद रखना है सिनियाकोवा, सिनियाकोवा, ठीक है। महिलाओं का इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, पूछा जाता है ये एटीपी टूर फाइनल पूछा जाता है बार बार एग्जाम में। तो जर्मनी अलेक्जेंडर ज्वेरेव ने ये जीता है, इटली ट्यूरिन में ये हुआ था, इसलिए आपको याद रखना है, ठीक है। ये जो डब्ल्यू टी ए है, ये डब्ल्यू टी ए हुआ था मैक्सिको में, मैक्सिको के जपोपन में हुआ था। डब्ल्यू टी ए यानी कि वुमेन्स टूर जो फाइनल है वो हुआ था जपोपन मैक्सिको। तो ये अभी आपको याद रखना है। अब एक मोस्ट इंपॉर्टेंट जो कि हाल ही में चर्चा में भी रहा है, formula one race. Formula one race पर भी काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा गया है और हर बार आंसर होता था लुइस हैमिल्टन, लेकिन अभी आंसर चेंज हो गया है। अभी फार्मूला वन रेस जो मैक्सिको सिटी ग्रैंड प्रिक्स हुआ था, कहाँ पर हुआ था? मैक्सिको सिटी ग्रैंड प्री। इसमें जीत गए कौन? इसमें जीत गए मैक्स वर्स्टापन, नीदरलैंड के हैं, टीम है रेड बुल रेसिंग और होंडा के ये ड्राइवर हैं, ठीक है। तो मैक्सिको सिटी ग्रैंड प्रिक्स में कौन जीते हैं? मैक्स वर्स्टापन। मैक्स वर्स्टापन जीत गए हैं, मैक्स वर्स्टापन ये जीत गए हैं, फर्स्ट स्थान इनको मिला है। कहाँ के रहने वाले हैं ये भी पूछा जाता है, तो ये नीदरलैंड के रहने वाले हैं, ठीक है। इनकी टीम का नाम क्या है? Red Bull Racing. Red Bull Racing इनकी टीम का नाम है। Honda, Red Bull Racing Honda, ठीक है, ये इनकी टीम का नाम है। अगर आप इन्होंने हराया किसको है, तो इन्होंने हराया है लुइस हैमिल्टन को। लुइस हैमिल्टन को आपने अखबार में भी पढ़ा होगा, कई सेलिब्रिटी हैं हमारे, सचिन तेंदुलकर, ठीक है, रोहित शर्मा, इन्होंने भी इसकी पोस्ट डाली थी मैक्स वर्स्टापन की जीतते हुए, ठीक है। तो लुइस हैमिल्टन यूके के हैं, लुइस हैमिल्टन, और लुइस हैमिल्टन की टीम जो टीम है वो है मर्सिडीज, मर्सिडीज के ड्राइवर हैं ये लुइस हैमिल्टन। काफ़ी टाइम से लुइस हैमिल्टन ही जीत रहे थे, लेकिन अभी जो जीत गए हैं वो है मैक्स वर्स्टापन, ठीक है। अगर आपसे बात की जाए साओ पोलो ग्रांड प्रिक्स की, साओ पाउलो ग्रांड प्रिक्स, जैसे कि मैक्सिको ग्रांड प्रिक्स है, ऐसे ही साओ पाउलो ग्रांड प्रिक्स है। इसमें जो जीते हैं वो जीते हैं हमारे लुइस हैमिल्टन, ठीक है। मैंने आपको बताया था अभी कि लुइस हैमिल्टन ही जीतते आए हैं, लेकिन अभी हाल ही में मैक्सिको ग्रांड प्रिक्स में चेंज हो गया, मैक्स वर्स्टापन जीत गए, ठीक है। तो इसमें कौन जीते हैं? इसमें लुइस हैमिल्टन जीते हैं और सेकंड स्थान मिला है मैक्स वर्स्टापन को, लुइस हैमिल्टन, ठीक है। तीसरा अगर बात की जाए कतर ग्रैंड प्रिक्स की, तो कतर ग्रैंड प्रिक्स में भी फर्स्ट स्थान तो मिला है लुइस हैमिल्टन को, लुइस हैमिल्टन को फर्स्ट स्थान मिला है और सेकंड स्थान बात की जाए तो वही मैक्स वर्स्टापन, मैक्स वर्स्टापन, इन दोनों में ही कंपटीशन चल रहा है हाल ही के टाइम में अगर फार्मूला वन की बात की जाए तो। तो ये बात हो गई फार्मूला वन रेस की। अब अगर बात की जाए टेबल टेनिस की, टेबल टेनिस, तो टेबल टेनिस में मनिका बत्रा और अर्चना कामत ने W W T T contender tournament का महिला युगल खिताब जीत लिया है। नाम आपको याद रखने हैं टेबल टेनिस में मनिका बत्रा और अर्चना कामत, दो नाम हैं जो कि आपको याद रखने हैं। मनिका बत्रा, मनिका बत्रा प्लस अर्चना कामत, अर्चना कामत, इन दोनों ने कौन सा टूर्नामेंट जीता है? W T T contender tournament, contender tournament का युगल खिताब इन्होंने जीत लिया है, मनिका बत्रा और अर्चना कामत ने टेबल टेनिस में। ठीक है, अब बात करेंगे हम रेसलिंग की। रेसलिंग का मतलब है कुश्ती। तो रेसलिंग में अंडर 23 महिला विश्व कुश्ती चैंपियनशिप 2021 हुई थी, सर्बिया के बेलग्रेड में ये हुई थी। अंडर तेईस, अंडर तेईस की जो चैंपियनशिप है महिला विश्व कुश्ती चैंपियनशिप 2021, ये हुई थी सर्बिया के बेलग्रेड में। क्वेश्चन ये भी आता है कहाँ हुई थी, तो सर्बिया के बेलग्रेड में ये संपन्न हुई थी। इसमें जीता कौन है? तो भारतीय के जो पहलवान हैं उन्होंने एक रजत, चार कांस्य सहित कुल पांच पदक इसमें जीते हैं। देखो, एक तो इसमें जीता है रजत, सिल्वर मेडल, ठीक है, और जीते हैं कांस्य भारत ने। टोटल पांच पदक जीत लिए हैं और अठारहवां स्थान रहा है महिला अंडर 23 महिला कुश्ती चैंपियनशिप में। ठीक है, तो पांच पदक इन्होंने भारत ने जीते हैं। रजत पदक विजेता आपको याद रखनी है शिवानी पवार, शिवानी पवार, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, शिवानी पवार रजत पदक विजेता हैं, ये आपको याद रखनी है। कांस्य पदक विजेता है अंजू, राधिका, निशा और दिव्या काकरान। अब बात करते हैं सीनियर राष्ट्रीय चैंपियनशिप 2021 की। सीनियर राष्ट्रीय कुश्ती चैंपियनशिप 2021, सीनियर राष्ट्रीय कुश्ती चैंपियनशिप 2021। अब इसमें पहले नंबर पर कौन रहा है? इसमें पहले नंबर पर रहा है services sports control board, S S C B, services sports control board. ये एक सौ पचानवे अंकों के साथ शीर्ष स्थान पर रहा है। सेकंड में railway sports promotion board R S P भी रहा है, तीसरे पर हरियाणा रहा है। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है, एस एस सी बी पहले नंबर पर रहा है, इतना ही आपको बस केवल याद रखना है। अब बात करते हैं तीरंदाजी की। तीरंदाजी, तीरंदाजी में जो एशियाई तीरंदाजी चैंपियनशिप है, एशियाई तीरंदाजी चैंपियनशिप, इसका जो मेजबान है वो ढाका था बांग्लादेश में। एशियाई तीरंदाजी चैंपियनशिप 2021, इसका जो मेजबान है ये ढाका था, ढाका बांग्लादेश की राजधानी है। 14 से 19 नवंबर को ये टूर्नामेंट हुए थे, 14 से 19 नवंबर को हुए थे। बाईसवां संस्था। इसमें भारत ने कितने पदक जीते हैं? तो भारत ने टोटल एक स्वर्ण जीता है, चार रजत जीते हैं और दो कांस्य जीते हैं। तो कितने पदक हो जाते हैं? टोटल सात पदक भारत ने यहाँ पर जीते हैं। ठीक है, बांग्लादेश तीन पदक के साथ तीसरे स्थान पर रहा था, दक्षिण कोरिया पहले स्थान पर रहा था। अगर एशियाई तीरंदाजी चैंपियनशिप की बात की जाए तो दक्षिण कोरिया, दक्षिण कोरिया फर्स्ट स्थान पर रहा था। कितने पदक के साथ? पंद्रह पदक के साथ। तो ये आपको याद रखना है। अगर भारतीय खिलाड़ी की बात की जाए एशियाई तीरंदाजी चैंपियनशिप में, तो भारतीय खिलाड़ी में जो स्वर्ण पदक जीता था वो जीता था ज्योति सुरेखा बेन्नाम ने। ज्योति सुरेखा बेन्नाम, ठीक है, ये नाम आपको जरूर याद रखना है। अब बात की जाए शतरंज की। शतरंज की, शतरंज में भारत के नए ग्रैंड मास्टर कौन बन गए हैं? मित्रभा गुहा और संकल्प गुप्ता। नागपुर महाराष्ट्र के हैं संकल्प गुप्ता और कोलकाता की हैं मित्राभ गुहा। मित्राभ गुहा ये कोलकाता की हैं, प्लस संकल्प गुप्ता ये महाराष्ट्र के हैं। संकल्प गुप्ता ये दोनों नए ग्रैंड मास्टर बन गए हैं, नए ग्रैंड मास्टर। ठीक है, याद रखना है। इकहत्तरवें और बहत्तरवें ग्रैंड मास्टर बन गए हैं। संकल्प गुप्ता इकहत्तरवें, मित्राभ गुहा बहत्तर के हैं, मित्राभ गुहा कोलकाता के हैं। तो ये आपको याद रखना है, नए ग्रैंड मास्टर ये बन गए हैं।
अब बात करते हैं मुक्केबाजी की। तो भारतीय मुक्केबाज आकाश कुमार, ये ए आई बी ए पुरुष विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप में कांस्य पदक इन्होंने जीता है। तो नाम याद रखना है आकाश कुमार। अब एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट मैं आपको बता देता हूं जो कि एग्जाम में पूछा जा सकता है। प्रकाश पादुकोण को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया गया है। प्रकाश पादुकोण, पादुकोण का नाम याद आते ही आपको दीपिका पादुकोण का नाम याद आ जाता होगा। जी हाँ, उनके ही पिताजी हैं प्रकाश पादुकोण, जिनको उन्नीस सौ तिरासी में ये जीते थे कोपनहेगन टूर्नामेंट, कोपनहेगन। तो इनको लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया गया है, लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड, ठीक है, ये आपको याद रखना है, लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड।